बच्छों कैसे हो आप सब आशा करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे इस वीडियो में हम कक्षा 2 के पाठ 2 लालच बुरी बला है को सीखेंगे और हम इसके प्रशनों तरों को भी जानेंगे अगर आपको पाठ एक चाहिए तो आप प्लेलिस्ट चैनल में मेरे देख लीजिए आपको इजिली वहाँ पर मिल जाएगी तो बच्छों मैं इस लसन को पढ़ती हूँ आप ख़ूर से सुनिये पुराने जमाने की बात है रंगपा नामक एक आदमी जंगल के रास्ते से बंडीपूर जा रहा था जाते जाते रात हो गई तो कहानी शुरू होती है कि पुराने जमाने की बात है यहां पर रंगपा नामक एक आदमी जंगल के रास्ते से कहा जा रहा था बंडी पूर जा रहा था और जाते जते रात हो गई रात के समय वह रास्ता भूल गया तो रंगपा रास्ता भूल गया क्योंकि बहुत रात थी तो रात के समय वह रास्ता भूल गया अचानक उसने सामने एक हाती को देखा तो अचानक रंगपा ने सामने से हाती को देखा वो हाती के भयानक रूप को देखकर डर गया तो रंगपा ने रात को हाती को देखकर क्या होगा डर गया बचों आप भी अगर हाती को देखते हैं तो डर जाते हैं ना तो इसी तरहां रंगपा ने भी हाती को देखकर डर गया तो तब हाती ने उससे यूं कहा तो हाती ने क्या कहा रंगपा से तुम डरो मत, मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूं तब रंगपा ने कहा कि मैं बंडीपूर जा रहा हूं पर मैं रास्ता भटक गया हूं तो तब हाती ने कहा कि तुम मेरे साथ चलो मैं तुम्हें बंडीपूर पहुंचाओंगा हाती ने रंगपा को अपनी पीट पर बिठा कर बंडीपूर पहुंचाया रंगपा ने हाती को धन्यवाद दिया वहां से वो शहर लोड गया तो इस तरह हाती ने रंगपा की मदद की हाती ने पीट पर बिठा कर रंगपा को कहा पहुंचाया बंडीपूर पहुंचाया ठीक है रंगपा कलांजली नामक प्रसिद्ध दुकान में खिलोन ने खरीदने गया तो रंगपा कहां गया रंगपा कलांजली नामक प्रसिद दुकान में खिलोने खरीदने गया उसने कुछ सुन्दर खिलोने खरीदे और दुकानदार ने उससे कहा कि हमें हाती के दांट मिलते तो हम और भी सुन्दर कलातमा चीजों बना कर बेचते तो क्या कहा, देखो दुकानदार ने रंगपा से क्या कहा, कि अगर हमें हाती के दान्त मिलते, तो हम और भी सुन्दर कलात्मक चीजें बना कर बेचते, तो दुकानदार कह रहा है, कि वो हाती के दान्त से बहुत सारी चीजों को बनाता है, तब रंगपा ने कहा, कि मैं आप को हाती के दान दे सकता हूं तो रंगपा ने क्या कहा कि मैं आपको हाती के दान दे सकता हूं तब दुकानदार ने हाती के दान ला देने पर उसे बड़ी रकम देने की लालच दिखाई तो रंगपा ने जब दुकानदार से कहा कि मैं वो उसको हाती के दान लाकर दे सकता है तब दुकानदार ने दान्त के बदले बहुत बड़ी रकम देने की लालच दिखाई दुकानदार ने कहा कि वो रंगपा को बहुत सारे पैसे देगा तो रंगपा ने हाती के पास जाकर यूँ प्रार्थना की तो रंगपा ने क्या किया रंगपा जाकर हाती के पास बोला कि मुझे पैसों की बड़ी जरूरत है कृपिया आप अपने दांत देंगे तो मेरा बेड़ा पार हो जाएगा तो रंगपा ने जाकर हाती से क्या कहा कि मुझे पैसों की बहुत जरूरत है अगर आप मुझे आप की अनुमती दे दी तो हाती ने क्या कया हाती ने रंगपा को अपनी दानतों में से थोड़ा हिस्सा काटने की अनुमती दे दी अनुमती यानि पर्मिशन पर्मिशन दे दी तो अब रंगपा हाती को धन्यवाद दे कर दानतों का थोड़ा भाग काट कर ले गया तो रंगपा ने हाती को धन्यवाद दिया यानि थैंक्स बोला और दातों को लेकर चला गया दुकानदार ने रंगपा को बड़ी रखम दे दी तो दुकानदार ने रंगपा को जैसे के उसने कहा था कि वो रंगपा को रखम देगा तो उसने रुपिये रंगपा को दे दिये वो खुश ह उसके मन में लालच पैदा हो गई, देखिए अब रंगपा के मन में लालच पैदा हो गई, कि वो फिर हाती के पास चला गया, उसके दामतों को पूरी तरहा काटने की बात उठाई, तब हाती ने लाल लाल आंखें दिखाई, रंगपा डर के मार, जान हतेली पर लेकर भाग निकला, तो जब हाती ने थोड़ा सा हिस्सा काटने के लिए रंगपा को अनुमती दे दी, जब परमिशन दे दी, तो रंगपा जब वो लेका कर दुकानदार को दे दिया, तो उसके दिल में लालच पैदा हो गई, कि अगर वो और भी दांट काट कर देगा, तो और भी र रंखे लाल कर ली और रंगपा को घूर कर देखने लगा, तो रंगपा डर के मारे जान बचा कर भाग गया, तो बच्चों इससे हमें क्या सीख मिलती है, इससे हमें ये सीख मिलती है, कि लालच बुरी बला है, हमें कभी भी लालची पन नहीं करना चाहिए, इसके शब्द जात को देखेंगे हम रकम यानी रुपया पैसा लालच में यानी लोभ बेडा पार होना कश्ट से बाहर निकलना जान हतेली पर लेकर भागना यानी प्राणों की रक्षा करने के लिए भागना अगला अभ्यास नीचे लिखे प्रश्णों के उत्तर लिखो रंगपा कहा जा रहा था रंगपा बंडीपूर जा रहा था रंगपा ने हाती को कब देखा रंगपा ने हाती को जंगल में देखा रंगपा क्यों डर गया रंगपा हाती को देखकर डर गया हाती ने रंगपा से क्या कहा हाती ने रंगपा से कहा के डरो मत रंगपा को बंडीपूर किस ने पहुंचाया रंगपा को बंडीपूर हाती ने पहुंचाया रंगपा खिलोने खरीदने कहा गया? रंगपा खिलोने खरीदने कलान जली गया हाती के दांट किसने मांगे? हाती के दांट दुकानदार ने मांगे दुकानदार ने रंगपा को कैसा लालच दिखाया दुकानदार ने रंगपा को हाती के दांट लाने पर बड़ी रुपियों का रखम का लालच दिखाया हाती ने रंगपा को क्या दिया हाती ने रंगपा को दांट दिये दांट का थोड़ा हिस्सा दिया दांत के बदले दुकानदार ने रंगपा को क्या दिया दांत के बदले दुकानदार ने रंगपा को बड़ी रखम दिया रंगपा दुबारा हाती के पास क्यों पहंचा रंगपा दुबारा हाती के पास और थोड़े दांत काटने के लिए पहुंचा रंगपा क्यों भाग निकला, रंगपा डर के मारे भाग निकला, खाली जगा भरो, रंगपा जंगल के रास्ते डैश जा रहा था, बंडीपूर जा रहा था, रात के समय रास्ता डैश गया, रात के समय रास्ता भूल गया, हाती ने रंगपा को अपनी डैश पर बिठा कर बंडीपूर पहुंचाया, अपनी पीट पर बिठा कर बंडीपूर पहुंचाया रंगपा ने कुछ सुन्दर डैश खरी दे, रंगपा ने कुछ सुन्दर खिलो ने खरी दे दुकानदार ने रंगपा को डैश देने का लालच दिखाया सही शब्द चुनकर खाली जगा भरो तुम डरो डैश, तुम डरो नहीं तुम मेरे साथ डैश, तुम मेरे साथ चलो रंगपा ने हाती का डैश दिया, धन्यवाद दिया मुझे डैश की बड़ी जरूरत है, मुझे पैसों की बड़ी जरूरत है तब हाती ने लाल-लाल डैश दिखायें, आंखें दिखायें विलोम शब्द लिखो, विलोम शब्द यानी ओपोजिट वर्ड्स पुराना नया, रात दिन, डर निडर, उपर नीच देना, लेना, सुन्दर, असुन्दर, पास दूर, अन्य वच्चन रूप बदलो, वच्चन रूप यानी सिंग्यूलर प्लूरल ठीक है आदमी, आदमी, पीट, पीट, कदम, कदम, दान्त, कदम, कदमों, दान्त, दान्तों, चीजें, चीज, चीजें, आँख, आँखें, दुकान, दुकानों सही करम में लिखो यहां पर जो वर्ड्स दिये गए हैं वो ठीक करम में नहीं है हमें ठीक करम में लिखना है है बात की पुराने जमाने आंसर है पुराने जमाने की बात है किसने कहां और किस से कहां यानी हूँ से तुम डरो मत मैं तुम डरो मत मैं तुम डरो मत बात है तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ हाती ने रंगप्पा से कहा तुम मेरे साथ चलो मैं तुम्हें बंडिपूर पहुंचाऊंगा हाती ने रंगप्पा से कहा मैं आपको हाती के दान दे सकता हूँ रंगपा ने दुकानदार से कहा मुझे पैसों की बड़ी जरूरत है कृपिया आप अपने दान देंगे तो मेरा बेड़ा पार हो जाएगा रंगपा ने हाती से कहा सामान अर्थ वाले शब्द लिखो यानि सेम वर्ड रास्ता मार्ग जरूरत अवश्यकता भागना दोड़ना रखम पैसा सही शब्द के सामने राइट चिन और गलत शब्द के सामने रॉंग चिन लिखो देखो इसमें कौन सा सही स्पेलिंग है बंडीपूर की उसे हमें राइट करना है बंडीपूर ये सही है और ये गलत है भयानक भयानक सही है भयानक गलत है रकम राइट के समय रास्ता भूल गया रंगपा बंडीपूर जा रहा था कलान जली दुकान बड़ी रखम का लालज दिखाया डर के मारे भाग गया तो बच्छों आपको एक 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 आक्टिविटी दी गई है कि आपको हाती का चित्र बनाना है और उसमें रंग भरना है ठीक है तो यह रहा आपका लेसन नमबर टू लालज बुरी बला है अगर आपको और भी लेसन्स चाहिए तो मेरे चैनल को सब्स्राइब कर लिजिएगा और अगर आपको पिछले वाले लेसन्स चाहिए तो आप मेरी चैनल के प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं थैंक्यू धन्यवाद